विद्यार्थी मित्रों नमस्कार। आपने कुत्ते की वफादारी कहानी पढ़ी भी होगी, आपके पास किताब है। तो आइए हमने कहाँ तक कहानी सुनी थी ये पहले समझ लेते हैं। तो मित्रों हमने लाखा बंजारा और वह ऊँटों पर अपना माल सामान लाद कर गांव से शहर और शहर से गांव की ओर ले जाता था। क्या-क्या ले जाता था ये सारी बातें समझी। और एक बार व्यापार में उसे नुकसान हुआ और उसे रुपयों की ज़रूरत आन पड़ी और रुपये लेने के लिए वह एक सेठ के पास गया था। हमने वहाँ पर यह समझा था कि उसके पास अब कोई चारा नहीं था और सेठ ने कहा कि तुम्हें जमानत के रूप में कुछ देना पड़ेगा। तो उसने अपने पास जो कुत्ता था वह सेठ को दे दिया था। यहाँ तक हमने कहानी पढ़ी थी और कहानी को समझने का प्रयत्न किया था। तो आइए आज हम इससे आगे की कहानी देखते हैं। कुत्ता देकर और रुपये लेकर वहां से वह चला गया पुनः व्यापार करने के लिए। एक बार ऐसा हुआ कि लाखा अपने व्यापार में था, कुत्ता सेठ के वहां था और सेठ के यहां चोरी हुई। जब सेठ के यहां चोरी हुई तो कुत्ते को पता चल गया और कुत्ते ने चोरों का पीछा किया कि भाई ये चोर कहाँ जाते हैं, और जहां जहां चोर गए कुत्ता उनके पीछे पीछे ही चला जाता गया। कुत्ते ने देखा चोर सारा सामान जंगल में जमीन में गाड़कर नौ दो ग्यारह हो गए। चोर भी अपना सामान कहीं पर रखना चाहते थे और उन्होंने सोचा कि अगर आज घर ले जाएंगे तो शायद पकड़े जाएंगे, तो कुछ दिनों तक ये सामान कहीं पर गाड़ कर रख देते हैं। इसलिए उन्होंने जंगल की जमीन के नीचे ये सारा सामान रख दिया और क्या हुआ, नौ दो ग्यारह हो गए। नौ दो ग्यारह होना भी एक मुहावरा है और उसका अर्थ क्या होगा कि वहां से भाग गए। लेकिन ये किसने देख लिया था? कुत्ते ने देख लिया था। तो कुत्ता तुरंत वहां से वापस आया और वापस आने के बाद भौंक भौंक कर अपने सेठ को ये बात बताई कि भाई वैसे तो वह बोल नहीं सकता था, लेकिन अपनी आवाज से यानी कि भौंक भौंक कर सेठ को यह बताने का प्रयत्न किया कि आपके यहाँ तो चोरी हुई है और सारा सामान जंगल में चोरों ने यहाँ पर गाड़ा है। सेठ तो चोरी की बात जानकर हक्का बक्का ही रह गए। यानी जब चोरी की बात सुनी तो सेठ के तो होश ही उड़ गए। हक्का बक्का रह जाना यह भी एक मुहावरा है और उसका अर्थ है चकित होना।
या डर जाना, घबरा जाना, तो यहाँ पर भी सेठ की हालत ये हो गई। लेकिन कुत्ते ने सेठ की धोती पकड़ी और सेठ की धोती पकड़कर खींचने लगा। तब सेठ को पता चला कि ये कुत्ता मुझे कुछ कहना चाहता है और फिर धोती पकड़कर कुत्ता आगे चलने लगा और सेठ उसके पीछे पीछे चलने लगे। और कुत्ता जहां चोरों ने माल छिपाया था वहां जाकर अपने पैरों से जमीन को खोदने लगा। कुत्ते ने यह देखा था कि चोरों ने कहां पर सारा सामान छिपाया है, तो सेठ को वहां ले गया और वहां जाकर अपने पैरों से जमीन को खोदने लगा। जब थोड़ी ही जमीन खुदी तो सारा सामान निकल आया। सेठ तो खुश हो गए, उनकी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। यह भी एक मुहावरा है, खुशी का ठिकाना न रहना, यानी कि बहुत ही आनंदित होना। क्यों? क्योंकि चोरी में उनका सारा धन दौलत सब चोर ले गए थे, लेकिन इस कुत्ते के कारण उन्हें अपना सारा धन वापस मिला था, इसलिए बहुत ही आनंदित थे। वह कुत्ते पर उन्हें बहुत प्रेम आया और बहुत ही प्रेम से कुत्ते को थपथपाने लगे, यानी कि उसे प्यार करने लगे। और उसके बाद दोनों वापस घर आए। कुत्ते की इस प्रकार की वफादारी से सेठ बहुत मुग्ध हो गए और सोचने लगे कि अगर ये कुत्ता नहीं होता तो मेरा सारा सामान कभी भी मुझे वापस मिलने वाला नहीं था, और ये तो बहुत ही वफादार मित्र निकला मेरा। और घर जाकर सेठ ने एक चिट्ठी लिखकर कुत्ते के गले में लगा ली और कुत्ते से कहा, कुत्ते भाई अब तुम मुक्त हो, अपने मालिक लाखा के पास जा सकते हो। क्योंकि सेठ अब खुश हो गया था। उसने सोचा इस कुत्ते की वजह से तो मेरा सारा धन वापस आया है, तो मुझे अब लाखा के पास से दिए हुए रुपए वापस नहीं लेने हैं और मुझे उसका ये साथी उसे वापस लौटाना चाहिए। तो उसने तुरंत एक चिट्ठी लिखकर कुत्ते के गले में डाल दी और कुत्ते से कहा कि अब तुम अपने मालिक के पास, अपने साथी लाखा के पास जा सकते हो। कुत्ते को तो यही चाहिए था। जैसा ही सुना वह तो खुश हो गया, अपनी पूंछ हिलाने लगा और अपने मालिक से मिलने के लिए जल्दी से जल्दी भागने लगा। यानी कि उसे तो पता था कि लाखा कहाँ रहता है, तो दौड़ता हुआ अपने साथी से मिलने के लिए वहां से निकला। उधर लाखा भी उसका व्यापार दोबारा शुरू हुआ था, तो वह भी बहुत सारा धन कमाया था। उसने भी सोचा कि मेरे पास अब रुपये आ गए हैं, तो लाओ मैं सेठ को उनके रुपये वापस दे दूं और मेरे साथी को छुड़ाकर साथ ले आऊं। और वह भी रुपये वापस करने के लिए उसी रास्ते से जा रहा था। और उसने कुत्ते को अपनी ओर आते हुए देखा। रास्ते में दोनों मिल गए और लाखा ने देखा कि कुत्ता, ये तो मेरा कुत्ता है, मेरा ही साथी है और ये मेरे पास आ रहा है। तो उसको देखकर उसके मन में कुछ विचार आए और विचार ऐसे थे कि जिससे वह नाराज हो गया। उसने सोचा कि शायद ये कुत्ता सेठ के वहां से भागकर मेरे पास आ रहा है और ऐसा तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैंने जमानत के रूप में उसे वहां पर रखा था और मेरी जो जबान थी वह आज कट गई, यानी कि मैंने सेठ से जो वादा किया था वो वादे से आज मैं मुकर गया, क्योंकि मेरा कुत्ता मेरे पास वापस आ रहा है। तो उसने तुरंत ही आव देखा न ताव, कुत्ते के माथे पर लाठी का प्रहार किया। उसने तुरंत ही क्या किया? लाठी का प्रहार। लेकिन यहां पर एक शब्द प्रयोग हुआ है, आव देखा न ताव, तो यह भी एक मुहावरा है। उसका मतलब है कुछ भी न सोचना। आव देखा न ताव यानी कि बिना सोचे समझे ही काम करना। उसको पता नहीं था कि कुत्ता मेरे पास क्यों वापिस आ रहा है। उसके गले में चिट्ठी थी, ये भी उसने दूर से नहीं देखी थी, लेकिन उसने सोच लिया कि कुत्ता भागकर मेरे पास आ रहा है, तो उसने बिना सोचे तुरंत ही अपने पास जो लाठी थी वह कुत्ते के सिर में मार दी और कुत्ता बेहोश होकर गिर पड़ा। जब बेहोश होकर कुत्ता गिर पड़ा तो लाखा उसके पास गया, क्योंकि उसका प्यारा साथी था, वह नहीं चाहता था, उसके बावजूद उसके वादे से मुकर जाने की चिंता में उसने ये कर दिया था और जल्दबाजी में किया था। तो लाखा ने देखा कि कुत्ते के गले में एक चिट्ठी बंधी हुई है। उसने चिट्ठी पढ़ी और उसमें लिखा था, लाखा तुम्हारे कुत्ते ने मुझे सूद समेत रुपए लौटा दिए हैं, अतः कुत्ते को मैं वापस लौटाता हूं। सेठ को तो उनके सारे रुपए यानी कि चोरी हुआ धन दौलत वापस मिल गया था। तो उन्होंने खुद ही ये सोचा कि मैं कुत्ते को वापस कर दूं। तो उन्होंने चिट्ठी में ये लिखा था कि लाखा तुम्हारे सारे रुपये मुझे सूद समेत, किस प्रकार से मिले हैं? सूद समेत वापस मिल गए हैं। सूद यानी क्या? तो सूद का अर्थ होता है ब्याज, कि जब हम किसी के पास से उधार पैसे लेते हैं तो कुछ ज्यादा रुपये या हमारे पास से वे लेते हैं तो उसे ब्याज कहते हैं। उसने मेरे घर चोरी किए गए माल सामान को वापस दिलवा दिया है और खुश होकर मैंने स्वयं इसे मुक्त किया है कि कुत्ते ने मेरे घर जो माल सामान चोरी हुआ था वापस दिलवाया, इसलिए मैंने खुश होकर उसे मुक्त किया है। लाखा चकित हो गया।
क्योंकि उसने तो ऐसा सोचा ही नहीं था। और यह चिट्ठी देखकर, यह चिट्ठी पढ़कर वह चकित हो गया। वह चिल्लाने लगा, हाय मैंने ये क्या कर दिया। वह जोर से चिल्लाने लगा, रोने लगा कि हाय मैंने ये क्या कर दिया। लेकिन अब उसके पास कोई चारा नहीं था। पहले भी हमने ये मुहावरे का अर्थ जाना है कि अब तो कुत्ते के सिर पे लाठी लग चुकी थी, कुत्ता बेहोश हो गया था, मर गया था, तो अब उसके पास कोई उपाय नहीं था। वह जोर जोर से रोने लगा, चिल्लाने लगा। वह कुत्ते के शव को अपनी गोदी में लेकर फूट फूट कर रोने लगा। फूट फूट कर रोना यानी कि जोर जोर से रोना। वह जंगल में अकेला था रास्ते में, लेकिन अब उसके पास कोई उपाय नहीं था। इसीलिए कहा गया है कि अब पछताए होत क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। तो यह भी एक कहावत है कि जो काम नहीं करना था वह लाखा ने किया और अब उसे पछतावा हो रहा है कि मैंने इसे नहीं मारा होता तो अच्छा होता, मुझे पहले चिट्ठी पढ़नी थी, लेकिन अब उसके पास कोई चारा नहीं था। इस कहावत का अर्थ भी ये होता है कि समय निकल जाने पर पछताने से कोई फायदा नहीं होता। यानी कि अब समय निकल गया था, कुत्ता मर गया था और सेठ ने भी ये चिट्ठी उसे दे दी थी कि तुम्हारे रुपये मुझे वापस नहीं चाहिए, लेकिन उसका प्यारा साथी अब इस दुनिया में नहीं रहा था। उसके बाद उसने अपने इस साथी की याद में राधनपुर, जहां पर वह रहता था, उस शहर में तालाब के किनारे उसकी समाधि बनाई। यानी कि एक ऐसा स्थान कि जहां जाकर वह हमेशा उसे याद कर सके। और इस प्रकार से उसने अपने इस प्यारे साथी को श्रद्धांजलि दी। विद्यार्थी मित्रों, इस कहानी में हमने देखा एक बंजारे और उसके वफादार साथी में कितना गहरा प्रेम था, ये जो संबंध किस प्रकार से जुड़ा हुआ था, और साथ ही साथ कहानी के साथ उसमें आए हुए नए शब्द और कुछ मुहावरे के बारे में भी जाना। आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी और अब आपको इस कहानी का अभ्यास और स्वाध्याय खुद करना है। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि दो प्रश्न आपको सोचने हैं और उसके उत्तर आपको लिखने भी हैं कि अगर लाखा की जगह पर आप होते तो क्या करते। जब लाखा ने जल्दबाजी में यह निर्णय कर दिया और लाठी से कुत्ते को मार दिया, अगर आप लाखा की जगह होते तो क्या लाठी मारते? पहले उसे अपने पास आने देते, क्या करते? यह आपको सोचना है। और दूसरी बात है कि अगर सेठ की जगह आप होते तो क्या बगैर जमानत किसी को कुछ रुपये देते?
ये दो प्रश्न मैं आपके लिए यहां पर छोड़ता हूं। और साथ ही साथ जब आप स्कूल में जाए तब आपकी स्कूल में कहानी के कई सारे पुस्तकें और उन पुस्तकों में ऐसी ही एक कहानी की पुस्तक भी है। मैं कहानी का नाम आपको बता देता हूं, अगर आप चाहे तो अपनी मम्मी पापा से भी ये कहानी सुन सकते हैं। कहानी का नाम है नेवला और सांप। उसमें भी एक स्त्री ने जल्दबाजी में आव न देखा न ताव और इसी प्रकार का व्यवहार अपने प्यारे नेवले से किया था। तो ये कहानी आपको खुद को पढ़नी है। धन्यवाद।